पौधे लगाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन उनकी जो देखभाल करना होता है वो बहुत ही कठिन होता है। क्योंकि बहुत बार हम शौक़ से पौधे लगा तो लेते हैं, लेकिन उनकी अच्छे से देखभाल नहीं कर पाते हैं, जिनके कारण उनके ऊपर बहुत से इंसेक्ट का अटैक भी हो जाता है और सही समय पर फर्टिलाइज़र वगैरह नहीं देने के कारण उनकी ग्रोथ अच्छी नहीं होती है। अगर आपके साथ भी यही प्रॉब्लम है तो आपके घर में मौजूद ये जो माचिस की तीलियाँ हैं, ये आपकी हेल्प कर सकती है। ये जो माचिस की तीलियाँ हैं, ये एक बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र भी है और एक बहुत ही अच्छा इंसेक्टिसाइड भी है। तो आपको ये जो माचिस की तीलियाँ हैं, इनका यूज़ किस तरह से अपने plants में करना है और इनको यूज़ करते वक्त आपको कौन-कौन सी सावधानियाँ रखनी है, ये भी मैं वीडियो में आपको आगे बताती हूँ। लेकिन उससे पहले ये जान लेते हैं कि ये जो माचिस की तीलियाँ हैं, इनमें ऐसा क्या होता है कि ये आपके plants की ग्रोथ के लिए अच्छी होती है। माचिस की तीलियों में पोटेशियम क्लोरेट, फास्फोरस, सल्फ़र और कुछ मात्रा में मैग्नीशियम और फेरिक ऑक्साइड भी पाया जाता है। फास्फोरस के कारण आपके प्लांट की जो जड़ें हैं वो अच्छे से विकास करती है। आपके प्लांट का जो रूट सिस्टम है वो स्ट्रॉन्ग होता है और जब भी किसी प्लांट की जड़ें अच्छे से विकास करती है, उसकी जड़ें मजबूत होती है, तो प्लांट अपने आप ही हेल्दी हो जाता है। और मैग्नीशियम और सल्फ़र के कारण आपके जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करते हैं, उनके ऊपर बहुत ही अच्छे से फल और फूल आते हैं। लेकिन जो ये इन तीलियों को बनाने में इन केमिकल्स का यूज़ किया जा रहा है, इनमें कीटनाशक के गुण भी होते हैं। इसलिए जब इन तीलियों का यूज़ आप अपने plants के ऊपर करते हैं तो ये एक इंसेक्टिसाइड की तरह भी काम करती है। तो चलिए देखते हैं कि इनका यूज़ आपको किस तरह से करना है और यूज़ करते समय आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। इन तीलियों का यूज़ आप अपने सभी तरह के पौधों के ऊपर कर सकते हैं, चाहे वो इंडोर हो या आउटडोर हो या डेकोरेटिव plants हो या फिर कोई सब्जियों या फलों के पौधे हो, आप सभी तरह के पौधे के ऊपर इन तीलियों का यूज़ कर सकते हैं और इनको यूज़ करना भी बहुत ही इजी होता है। लेकिन जब भी आप अपने गमले की मिट्टी में इन तीलियों का यूज़ कर रहे हैं, उस समय आपकी जो गमले की मिट्टी है वो अच्छे से मॉइस्ट होनी चाहिए। अगर मिट्टी सूखी है तो पहले अपने गमले में अच्छे से पानी दे दें। उसके बाद आपको कुछ इस तरह से सात से आठ ये जो माचिस की तीलियाँ हैं इन्हें लेना है और इनके ऊपर जो ये मसाले वाला पार्ट होता है, जहाँ से हम इन तीलियों को जलाते हैं, उस भाग की तरफ से आपको ये जो माचिस की तीली है उसको कुछ इस तरह से मिट्टी के अंदर डाल देना है। छोटे गमले के लिए छः से सात ये जो तीलियाँ हैं वो काफ़ी होगी और अगर गमला बड़ा है तो दस से पंद्रह तीलियाँ आप ले सकते हैं। बस इससे ज़्यादा तीलियाँ आपको नहीं लेनी है। और जब भी तीलियों को आप मिट्टी के अंदर डाल रहे हैं तो वो आपके पौधे की जो जड़ें हैं उससे कुछ दूर इस तरह से गमले में किनारे किनारे पर ही डालिए।
बस आपको इसी तरह से इन तीलियों को लगाकर छोड़ देना है और जैसे आप रोज़ अपने प्लांट की देखभाल करते हैं, उसमें वाटरिंग करते हैं, बस उसी तरह से आपको अपने पौधे की देखभाल करते रहना है। जैसे जैसे आप पौधे में पानी देंगे वैसे वैसे इन तीलियों में लगा जो मसाला होता है वो घुलता रहेगा, धीरे धीरे वो आपकी मिट्टी में मिक्स होता रहेगा और एक बहुत ही अच्छे फर्टिलाइज़र की तरह और बहुत ही अच्छे इंसेक्टिसाइड की तरह काम करता रहेगा। कुछ दिनों बाद जब आप इस तीली को निकाल कर देखेंगे तो इसका जो मसाला है वो पूरा घुल चुका होगा। जब आपकी ये जो तीली है इसका मसाला अच्छे से घुल चुका हो तब आप इन तीलियों को निकाल कर फेंक दीजिए। आप महीने में एक बार इन तीलियों का यूज़ अपने प्लांट के ऊपर कर सकते हैं। इस तरह मिट्टी में डालने के अलावा आप इन तीलियों का लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर भी अपने पौधों में उसका यूज़ कर सकते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाने के लिए ये जो तीलियाँ हैं, आपको पंद्रह से बीस तीलियाँ लेनी है और उन्हें पानी में डालकर छोड़ देना है जब तक कि उनका जो मसाला है वो अच्छे से पानी में घुल ना जाए। तो जब वो मसाला अच्छे से पानी में घुल जाए उसके बाद वो जो पानी है वो आप अपने पौधों की मिट्टी में यूज़ कर सकते हैं और नहीं तो आप इस तरह से मिट्टी में डालकर भी इन तीलियों का यूज़ कर सकते हैं। बस यूज़ करते समय ध्यान ये ही रखना है कि आपके जो गमले की मिट्टी है वो अच्छे से मॉइस्ट हो, अगर ना हो तो उस समय आप उसमें पानी दे सकते हैं। और जब भी आप इन तीलियों को लगा रहे हैं तो गमले में किनारे किनारे की तरफ ही लगाएं, पौधे के एकदम पास न लगाएं और 10 से 15 से ज़्यादा तीलियों का यूज़ ना करें। और इन तीलियों का यूज़ आप महीने में एक बार कर सकते हैं। तो कैसी लगी आज की वीडियो आपको? अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।